स्वागत है आप लोगों का हमारे इस नए वीडियो में। और मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे, सभी कोई अच्छे होंगे और अपना अपना काम बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। हमारा ये नए नया वीडियो लेक्चर संबंधित है बड़े ही अच्छे विषय से, और ये नया अच्छा विषय है हमारा न्यू एजुकेशन पॉलिसी, जिसका बहुत सारे शिक्षकों को, बहुत सारे छात्रों को बेसब्री से इंतज़ार था। मैं ये नहीं कहूँगा कि नीति का इंतज़ार था, लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि उनको किसी सुधार की आवश्यकता थी। वो कहीं ना कहीं ये फील कर रहे थे कि हमारे शिक्षा में निश्चित तौर पर कुछ ना कुछ बदलाव, एक मेजर बदलाव, चेंज आना चाहिए, क्योंकि बहुत हो चुका था। एक ही तरह के शिक्षा, एक ही तरह की प्रणाली से देश पढ़ रहा था, बच्चे पढ़ रहे थे, और शायद अब इसकी आवश्यकता थी कि हम इक्कीसवीं सदी शताब्दी के हिसाब से अपने आप को बदलते हुए शिक्षा में एक मूलचूक परिवर्तन करें। अगर हम इक्कीसवीं शताब्दी की बात करते हैं तो ऐसे बहुत सारे सेक्टर्स है, इनफैक्ट सारे सेक्टर्स हैं जिसमें ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के बदलते हुए समय के हिसाब से चेंजेस लाए गए, लेकिन एक एजुकेशन एक ऐसा सेक्टर था जिसमें कभी कोई बदलाव नहीं लाया गया, या तो कभी किसी ने सोचा ही नहीं, और अगर कभी किसी ने सोचा होगा तो उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए। तो ऐसी स्थिति में यह नया पॉलिसी जो है निश्चित तौर पर भारत को आगे बढ़ाने के लिए, भारत को इक्कीसवीं सदी के हिसाब से तैयार करने के लिए लाया गया है। एक अच्छा कदम है और ये काफ़ी अच्छ हद तक एक आशा की किरण आ, हमें देता है। ये उम्मीद दिलाता है कि हमारी जो भारत की जो जनसंख्या है, जिसकी मैक्सिमम आबादी यूथ है, उसको सही दिशा देगी, उसको सशक्त बनाएगी, ताकतवर बनाएगी, शिक्षा के माध्यम से शिक्षित बनाएगी, कुशल बनाएगी, और हमारा देश आने वाले समय में मजबूत बनेगा, जिसकी हम उम्मीद कर रहे हैं। हमारी युवा के बदलते हुए स्वभाव और एनर्जी को जिस तरीके से यूटिलाइज़ करना चाहिए था, वो शिक्षा व्यवस्था हमारे पास नहीं थी। उस इसलिए हम काफ़ी हद तक पीछे लैग कर रहे थे और इसके काफ़ी दुष्परिणाम हम लोगों को देखने को मिल रहे थे। हम अक्सर भारत को कंपेयर करते हैं बाकी डेवलप्ड नेशन से, डेवलप्ड नेशन से करते हैं तो उस टर्म्स में हम लोग हम लोग ये देखते हैं कि भारत की इकोनॉमिक स्थिति दूसरे देशों की तुलना में क्या है, या जो देश हमसे आगे है उस देश की इकोनॉमिक कंडीशन क्या है, कितना ग्रोथ रेट है उसका, जी डी पी कितना है उसका, बाकी जो वहाँ पर सुख सुविधाएं हैं वो सुख सुविधाएं कैसी हैं। लेकिन हम लोगों को ये भी देखना चाहिए कि जितने भी डेवलप्ड नेशन हैं, जिनसे हम भारत को कंपैरिजन करते हैं या ऐसा सोचते हैं कि काश भारत भी ऐसा होता, तो हम लोगों को ये भी देखना चाहिए कि आखिर उस देश में शिक्षा की क्या व्यवस्था है। तो अमेरिका, हम यू एस की बात कर ले, इंग्लैंड की बात कर ले, रशिया की बात कर ले, या किसी भी जापान की बात कर ले, ऐसे किसी भी डेवलप्ड नेशन की बात कर लेते हैं और वहाँ के अगर एजुकेशन सिस्टम को देखते हैं तो निश्चित तौर पर हम पाएंगे कि वहाँ का ये फोकस रहता है एजुकेशन सिस्टम।
निश्चित तौर पर हर साल कुछ ना कुछ नए बदलाव किए जाते हैं वहाँ पर। अब वो टेक्नोलॉजी को लेकर के हो या पढ़ाई लिखाई के सिलेबस या बाकी सारी चीज़ों को लेकर के हो, लेकिन उसमें बदलाव होता है और वो अपनी जनसंख्या को, मतलब अपने बच्चों को उस हिसाब से, बदलती हुई परिस्थिति के हिसाब से तैयार करते हैं। और कुछ यही आवश्यकता हमारे देश में भी आई हुई है, आई हुई थी, जिसको ऊपर जिसके ऊपर सरकार ने सोचा और ये काफ़ी अच्छी सोच है, ऐसा मैं कह सकता हूँ। और इसका आने वाले समय में बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। हमारी आज की जो शिक्षा नीति है, मतलब मौजूदा शिक्षा नीति जो है, या फिर मौजूदा जिस तरीके से हम लोग पढ़ते आए हैं, या फिर जो प्रेजेंट एजुकेशन सिस्टम की बात कर ले, तो उसमें बहुत सारी खामियां थी जिनको दूर करना बहुत ज़्यादा आवश्यक था। बहुत सारी खामियों के बारे में हम लोग वीडियो में आगे चर्चा करेंगे, जिसको एक एक करके हम लोग डील करेंगे और फिर ये देखेंगे कि किस प्रकार उन खामियों को इस नई शिक्षा नीति के तहत दूर किया जाएगा। हमारे देश में जो व्यवस्था रही है शिक्षा को लेकर के, उसको इस बात से समझा जा सकता है कि जो प्रेजेंट सिनेरियो है, मतलब ये जो कोविड नाइन्टीन की जो स्थिति हमारे देश में बनी हुई है, इसके जो टाइम पीरियड है, उसमें अगर हम लोगों को देख ले कि एजुकेशन किस प्रकार से प्रभावित हुआ है और क्या एजुकेशन इस टाइम पीरियड में अपने आप को संभालने के लिए इसके पास उचित मार्गदर्शन या फिर उचित इक्विपमेंट्स मौजूद है, तो हम पाएंगे कि नहीं, हमारे पास मौजूद नहीं है। बाकी सारे सेक्टर्स से अगर एजुकेशन को कंपेयर करते हैं इस टाइम पीरियड में, तो हम देखेंगे कि बाकी सारे सेक्टर्स कम या ज़्यादा मात्रा में निश्चित तौर पर अब उभर रहे हैं और उभरना शुरू हो गए हैं। चाहे आप दुकानों की बात कर लीजिए, इंडस्ट्रीज़ की बात कर लीजिए, डिफरेंट ऑफिसेज़ की बात कर लीजिए, प्राइवेट जॉब्स की बात कर लीजिए, ये हर सेक्टर कहीं ना कहीं कम या ज़्यादा मात्रा में अब धीरे धीरे रिकवर करने के स्थिति में आ चुका है। लेकिन अभी भी एक ऐसा सेक्टर है जिसके ऊपर अभी भी अंधेरा छाया हुआ है और वो है एजुकेशन। स्कूल्स कब खुलेंगे, पढ़ाई वापस कैसे होगी, इस कोविड नाइन्टीन में क्या परिस्थितियां रहेंगी, किन परिस्थितियों के अंतर्गत स्कूल कॉलेज खोले जाएंगे, उससे क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या नई नीति होगी उनको खोलने की, यूनिवर्सिटीज़ ये सब कब खुलेंगे, इसके ऊपर अभी भी कोई निश्चितता नहीं बनी है। मतलब बच्चों का भविष्य पूरे अंधकार में है। ये तब नहीं होता जब हम तैयार होते, मतलब अगर हम लोग अपने आप को ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के हिसाब से तैयार किए होते। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी कहने का मतलब अगर हम टेक्नोलॉजी ड्रिवन होते, टेक्नोलॉजी जो हमारे पास आज मौजूद है और बाकी सारे सेक्टर्स में हम इसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, अगर इसी इम्प्लीमेंटेशन को हम लोग एजुकेशन में भी इसी इम्प्लीमेंटेशन को किए होते तो आज इतना ज़्यादा प्रभावित ये सेक्टर नहीं होता जितना ज़्यादा प्रभावित आज ये है।
हमारे पास एजुकेशन को लेकर के टेक्नोलॉजी के यूज़ बहुत कम है। आज भी ऐसी बहुत बड़ी आबादी ऐसी है हमारे देश की जिनके पास मोबाइल फ़ोन्स नहीं हैं, जिनके पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है, जिनके पास कंप्यूटर नहीं है। तो फिर ऐसे समय में हम कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि उस बड़ी आबादी को हम इस कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन में शिक्षित करेंगे। ऑनलाइन एजुकेशन एक मार्ग है, लेकिन वो ऑनलाइन एजुकेशन हर किसी तक पहुंचाना अभी तब जब हमारे पास मोबाइल फ़ोन्स की कमी है, मोबाइल नेटवर्क्स की कमी है, इंटरनेट फैसिलिटीज़ कम है, कंप्यूटर नहीं है, तो ऐसे ऐसे केस में ऑनलाइन एजुकेशन कैसे पहुंचाया जाए। लेकिन अगर हम लोगों ने इस टेक्नोलॉजी के ऊपर थोड़ा सोचा होता और इसको इम्प्लीमेंट अगर एजुकेशन पे किया होता तो शायद इतनी बुरी स्थिति नहीं होती। बट एनीवे, ऐसे विकट स्थिति में बहुत अनिवार्य था कि हम हमको शिक्षा की एक पूरी पूरी की पूरी बदली हुई व्यवस्था चाहिए थी जो हर तरीके से हमारे इन युवा को, जो युवा देश हमारा है, उस युवा को सही मार्ग दे सके, उनके स, उनका सही भविष्य निर्माण कर सके, उन्हें सशक्त बना सके, उन्हें उनकी कुशलता के हिसाब से तैयार कर सके, ताकि आने वाला भारत एक मजबूत भारत बने, आने वाला भारत विश्व का सबसे अच्छा देश बने, डेवलप्ड देश बने और डेवलप्ड एजुकेशन के टर्म्स में भी बने। तो इसलिए ऐसे चीज़ों को अगर हम लोग देखते हैं तो निश्चित तौर पर ये EducationPolicy जो है हमारे लिए एक आशा की किरण देता है और ये सोचने पर आ, ये सोचने पर मजबूर करता है कि हमें इसकी आवश्यकता थी और अगर सही मायनों में अगर ये इम्प्लीमेंट होता है जिस उद्देश्य से इसको किया गया है, लाया गया है, तो हम लोग सशक्त बनेंगे, एक अच्छा भारत, श्रेष्ठ भारत बनेगा। NewEducationPolicy ये जो है उसका जो मेन मुद्दा है वो है एजुकेट, इनकरेज और एनलाइटन। नई शिक्षा नीति करे साकार ज्ञान, योग्यता और रोजगार। ये रोजगार भी एक बहुत बड़ी समस्या है हमारे देश में। एजुकेट हमारे हमारा देश अगर एक तरह से अगर रोजगार की बात करते हैं तो निश्चित तौर पर हमारे देश में साक्षरता दर बढ़ा है, साक्षरता दर बढ़ा है, लेकिन शिक्षा का स्तर नहीं बढ़ा। और इस शिक्षा का स्तर नहीं बढ़ने के कारण एक बहुत बड़ी समस्या जो है वो रोजगार की समस्या है। बहुत सा बहुत बड़ी जनसंख्या ऐसी है जो बेरोजगारी से जूझ रही है। खास करके अब अब जो स्थिति उत्पन्न हुई है उस स्थिति में तो और ज़्यादा बेरोजगारी बढ़ रही है। तो ये सारी स्थिति हमें बताती है कि कितनी ज़्यादा आवश्यकता थी हमारे शिक्षा नीति को परिवर्तित करने की। वैसी शिक्षा नीति, वैसी शिक्षा की पद्धति जो रोज़गार ला करके दे, जो योग्यता ला करके दे और जिससे ज्ञान का प्रचार प्रसार हो सके। तो आइए समझते हैं इस नई शिक्षा नीति के बारे में कि ये इसमें कौन कौन से बदलाव आएंगे। और उसको भी समझने से पहले हम पहले ये समझते हैं कि हमारे पुराने शिक्षा पद्धति में आखिर ऐसी कौन कौन सी कमियां थी जिन कमियों को हम डील कर रहे थे, जिन कमियों को हम फेस कर रहे थे, लेकिन आवाज़ नहीं उठा पा रहे थे, या अगर मन में सोच भी रहे थे कि बदलाव होना चाहिए तो हम अपनी बातों को किसी से कह नहीं पा रहे थे। तो चलिए उन कमियों पर डिस्कशन करते हैं।
तो पहला जो सबसे बेसिक जो कमी रहा पिछले शिक्षा नीति में या जिस पद्धति से हम पढ़ रहे हैं कि चॉक एंड टॉक सिस्टम जो था हमारे टीचिंग का, मतलब बेसिक तरीका जो पढ़ाने का, बोर्ड पर पढ़ाने का या बोल करके पढ़ाने की जो व्यवस्था थी, वो सदियों से चली आ रही थी और इसमें कोई बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं आया था। इस व्यवस्था की अपने कुछ फ़ायदे ज़रूर हैं, लेकिन नुकसान भी है। ये एक बेसिक माध्यम है, लेकिन इसको सपोर्ट चाहिए दूसरे माध्यमों का। दूसरे माध्यम जैसे कि अगर बोलने वक्त या पढ़ाने वक्त अगर हम किसी प्रेजेंटेशन का यूज़ कर सके, किसी पिक्चर का यूज़ कर सके या चीज़ों को और ज़्यादा लाइव बना सके, ठीक है, जिसको मैं कह सकता हूँ कि एक अनुभवी शिक्षा का उसमें प्रतिपादन, अनुभवी शिक्षा को उसमें इंक्लूड कर सके, मतलब कि बच्चे अगर किसी टॉपिक पे हम बात कर रहे हैं तो उन चीज़ों को बच्चों को दिखा सके, तो वो ज़्यादा अच्छा व्यवस्था होता है। टेक्नोलॉजी के थ्रू अगर उसको सपोर्ट करते हुए इस चॉक एंड टॉक सिस्टम को टेक्नोलॉजी के माध्यम से अगर सपोर्ट करते तो शायद शिक्षा की व्यवस्था और बेहतर होती। हाँ, कुछ जगहों पर निश्चित तौर पर किया गया है ऐसा प्रयास, लेकिन व्यापक पैमाने पर अभी इसकी शुरुआत नहीं हुई है जो आवश्यक है। ऐसा प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस, प्राइवेट बड़े बड़े जो संस्थान हैं, वहाँ पर निश्चित तौर पर इस चॉक एंड टॉक सिस्टम में बदलाव आए हैं हमारे देश में, लेकिन वो बहुत बड़ा क्षेत्र कवर नहीं करता। तो ज़रूरत थी एक बड़े भाग में जहाँ पर इस चीज़ की कमी है, उस क्षेत्र को हम उस क्षेत्र में इस चीज़ की बदलाव लाएं, ताकि शिक्षा के पढ़ाने का तौर तरीका चेंज हो सके और बच्चे इंटरेस्टेड हो सके और ज़्यादा इंटरेस्टिंग पढ़ाई को बना करके दे। जिस प्रकार से हम हर चीज़ों में नए सुधार, नए सुझाव और नए तरीके ला रहे हैं, तौर तरीके ला रहे हैं, तो पढ़ाई के तरीके में भी बदलाव की एक आवश्यकता थी हमारे देश में, और इसकी कमियों के कारण हम इस चीज़ को नई शिक्षा नीति के तहत से बदलेंगे, इसकी बात कही गई है इसमें। फिर फंक्शनल लिटरेसी की कमी है। I T क्षेत्र को बोल लीजिए ख़ास तौर पर, तो इनको छोड़ करके बाकी किसी दूसरे क्षेत्र में फंक्शनल लिटरेसी की हम बात नहीं करते हैं। I T में फिर भी ट्रेनिंग मिलती है अलग से I T sectors में, लेकिन बाकी किसी दूसरे क्षेत्र में अलग से कोई ट्रेनिंग देने की या फिर अलग से बच, उनको कौशल उनका बढ़ाने के लिए कोई ऐसी बात नहीं है हमारी शिक्षा व्यवस्था में, मौजूदा शिक्षा व्यवस्था में। बच्चे अपने हॉबीज़ के हिसाब से पढ़ाई कर सके, जो उनका हॉबी है, जो उनका पैशन है, उसको प्रोफेशन में बदल सके, ऐसी व्यवस्था की कमी है हमारे देश में। शिक्षा व्यवस्था उस चीज़ को सपोर्ट नहीं करता है। कोई इंजीनियरिंग का स्टूडेंट है लेकिन कल होके म्यूजिशियन बन जाता है, कोई मेडिकल का इंस्टीट्यूट कोई स्टूडेंट है लेकिन कल होके कोई एक्टर बन जाता है। तो ये बाद में होता है ये चल करके, लेकिन अगर शुरुआत से ही अगर हम टैलेंट को सपोर्ट करें, उनके हॉबीज़ मतलब किसी पैशन को अगर प्रोफेशन में बदलने की ऐसी कोई व्यवस्था अगर हमारे देश में होती तो निश्चित तौर पर हम और ज़्यादा तैयार होते। तो इस चीज़ की कमी रही हमारे देश में, जिस चीज़ को डील किया जाएगा इस नई शिक्षा नीति के तहत।
अलग अलग स्ट्रीम्स को लेकर के काफ़ी ज़्यादा डिस्पैरिटी है, मतलब हर स्ट्रीम्स को एक जैसा नहीं देखा जाता है, काफ़ी सारा भेदभाव है। बहुत सारे गार्जियन जो हैं हमारे देश में मैक्सिमम आबादी इंजीनियरिंग बैकग्राउंड को प्रेफर करता है, या वो चाहते हैं कि इंजीनियरिंग को वो इंजीनियरिंग के बच्चों का ज़्यादा महत्व है, साइंस बैकग्राउंड के बच्चों का ज़्यादा महत्व है, कॉमर्स और जो आर्ट्स है वो साइंस के मुकाबले थोड़े से कमज़ोर आंके जाते हैं। साथ साथ अगर म्यूज़िक अगर किसी का पसंद है तो म्यूज़िक को म्यूज़िक पसंद करने वाले बच्चों के पास कोई ऑप्शन नहीं बचता है कि वो कहाँ जाएं, किससे पढ़े, तो उनके लिए मार्ग बड़ा कठिन है। कोई मार्शल आर्ट सीखना चाहता है या मार्शल आर्ट में कोई डिग्री लेना चाहता है तो वैसी कोई अच्छी व्यवस्था हमारे देश में नहीं है। तो कुछ बेसिक स्ट्रीम्स को छोड़ दिया जाए तो उसके अलावा फिर से वही बात है कि पैशन को प्रोफेशन में बनाने वाली व्यवस्था हमारे देश में नहीं रही है और इसके कारण काफ़ी सारे भेदभाव उत्पन्न हो जाते हैं, बच्चे डीमोटिवेट हो जाते हैं। हर बच्चा अपने आप में विशेष होता है, हर बच्चे में एक विशेष गुण होता है, तो उन गुणों को निखारने के लिए शिक्षा में एक व्यवस्था होनी चाहिए, जो व्यवस्था शायद हमारे देश में अभी तक मौजूद नहीं थी। अगर थी भी तो उस मात्रा उस मात्रा में नहीं थी जिस मात्रा में इसको होना चाहिए अभी के समय के हिसाब से। भारत में एग्ज़ामिनेशंस बहुत ज़्यादा लिए जाते हैं, बहुत कम कम समय अंतराल पर एग्ज़ामिनेशंस होते रहते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि बच्चे अपने बाकी चीज़ों को, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ को, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ को के ऊपर ध्यान नहीं दे पाते हैं या उनका इंटरेस्ट उस चीज़ से लूज़ हो जाता है। एक एग्ज़ाम ख़त्म होता है तो दूसरे एग्ज़ाम की तैयारी शुरू हो जाती है, दूसरा एग्ज़ाम ख़त्म होने शुरू होने वाला होता है कि तीसरे एग्ज़ाम के ऊपर ध्यान चला जाता है। इस तरह से बच्चों का जो इंटरेस्ट है बाकी फील्ड से वो बिल्कुल कट ऑफ हो जाते हैं। तो जो डेवलपमेंट होना चाहिए था, ओवरऑल डेवलपमेंट, वो विकास में कहीं ना कहीं वो विकास कहीं ना कहीं प्रभावित हो जाता है। ये कमी रही है हमारे पुराने शिक्षा व्यवस्था में, जिसके कारण बहुत से प्रॉब्लम्स होते आए हैं, बच्चे डिमोटिवेट होते आए हैं, बहुत सारे साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स से डील करते हैं बच्चे। उन चीज़ को डील करने के लिए हमारे पास कोई व्यवस्था नहीं थी, किसी तरह से अभी तक काम चल रहा था। तो ज़रूरत थी ऐसी नीति की जिसमें बहुत सारी परीक्षाएं नहीं हो, लेकिन हाँ ऐसे समय पर हो, क्वालिटी परीक्षा हो, परीक्षा में जांच के जो तकनीक हो या जिन आधारों पर उन बच्चे का जांच हो, उन आधारों को भी थोड़ा चेंज किया जाए। सिर्फ मार्क्स को फोकस ना करके बच्चे के ओवरऑल डेवलपमेंट पे फोकस किया जाए और इसको सीरियसली लिया जाए, उनको इनकरेज किया जाए इस तरफ से, ऐसी व्यवस्था की आवश्यकता थी। मेरे ख्याल से नई शिक्षा नीति में इन सब बातों को ध्यान रखा गया है। निश्चित तौर पर हम लोग आगे पढ़ेंगे इसके बारे में। हमारे पास हमारी जो पुरानी शिक्षा व्यवस्था रही है उसमें रिसर्च को कम महत्व दिया गया है। IndianeEducationSystem में वर्ल्ड क्लास रिसर्च की जो व्यवस्था है वो न के बराबर है। रिसर्च को प्रोत्साहन नहीं दिया जाता है। बच्चे एग्ज़ाम्स और बाकी सारी चीज़ों में अपने मार्क्स लाने इतने ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं कि रिसर्च स्टडी करने के लिए उनके पास समय नहीं होता। अगर कहीं किसी इंस्टीट्यूशन में अगर वो है भी तो शायद उनको फंडिंग की कमी हो जाती है, जिसके कारण रिसर्च एजुकेशन को या रिसर्च बेस्ड एजुकेशन को भारत में उस तरीके से नहीं लिया जाता या उसका उसको प्रमोट नहीं किया जाता, जो बहुत बड़ी खामी है। बाकी विदेशों से अगर तुलना करते हैं तो विदेश में रिसर्च करने की बहुत अच्छी सुविधा उपलब्ध है, रिसर्च करने की व्यवस्था उपलब्ध है, जिसके कारण विदेश बाकी सारी चीज़ों में हमसे आगे निकलता है। अगर पहला कुछ होता है तो मैक्सिमम चीज़ें बाहर से ही आती हैं। अगर ये रिसर्च व्यवस्था हमारे देश में होती, रिसर्च को हम लोग प्रमोट कर रहे होते, तो भारत भी बहुत सारे फील्ड में और भारत के बच्चे बहुत सारे फील्ड में आगे बढ़ रहे होते, बढ़ते हैं। लेकिन भारत के बच्चे के अंदर पूरा टैलेंट है और विपरीत स्थिति में रह कर के भी वो अपने आप को निखारते हैं और यहाँ से फिर भी निकाल के देते हैं। तो अगर उस चीज़ में हम और एडिशन कर दें और सपोर्ट अगर कर देते हैं, सपोर्ट सिस्टम अगर हमारी शिक्षा व्यवस्था उनको सपोर्ट करती है, तो निश्चित तौर पर भारत बाकी देशों से आगे निकल जाएगा और इसकी आवश्यकता थी और इस नीति के तहत इस चीज़ को भी डील किया गया। हमारे देश में रोट लर्निंग को महत्व दिया गया है। देश में नहीं कहेंगे, लेकिन जो पढ़ाई की जो व्यवस्था बनी हुई है, पढ़ाई की व्यवस्था में रट्टा मार पढ़ाई की ज़्यादा का ज़्यादा महत्व है। दो दिन तीन दिन पहले एग्ज़ाम के बच्चे ने किताब खोला और उस चीज़ों को रट लिया, रट करके एग्ज़ाम दे गए, एग्ज़ाम दिया और नंबर आ गए और वहीं पर कहानी ख़त्म हो गई। कॉन्सेप्ट क्या सीखा, उसको इम्प्लीमेंट कहाँ करना है, कैसे करना है, बच्चे इस चीज़ को नहीं जानते। कुछ बच्चे जो कर लेते हैं इस चीज़ को, उनकी उनको अगर हटा दिया जाए तो मैक्सिमम बच्चे हैं जो इस चीज़ में लैक करते हैं और वो रट्टा मार पढ़ाई पर ज़्यादा डिपेंड करते हैं। उनका बस एक टारगेट होता है कि मुझे मार्क्स ले आना है, मुझे पास कर लेना है एग्ज़ाम को, ठीक है, एग्ज़ाम पास करना is the target, इसके लिए वो लोग पढ़ाई करते हैं। सीखना क्या है इसका महत्व नहीं दिया जाता है। उस सीख से इम्प्लीमेंटेशन कैसे लेना है तो इम्प्लीमेंटेशन पे ध्यान नहीं दिया जाता है। तो ये शिक्षा व्यवस्था की कमी रही है हमारे देश में, जिसके कारण अच्छे अच्छे टैलेंटेड बच्चे भी पीछे रह जाते हैं। हमारे देश में प्रैक्टिकल और एक्सपेरिमेंट बेस्ड लर्निंग को कम महत्व दिया जाता है। बोर्ड्स की जो व्यवस्था है उसमें भी जो एक्सपेरिमेंट की जो मार्क्स होती है या प्रैक्टिकल की जो मार्क्स है वो स्कूल्स पे छोड़ दिए जाते हैं और ये ठीक से पता नहीं होता कि वो सही मायनों में वो प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होता भी है या नहीं होता है। थ्योरी थ्योरेटिकल नॉलेज पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, लेकिन थ्योरेटिकल नॉलेज को हम समझेंगे कैसे जब तक उसका प्रैक्टिकल नहीं करेंगे। केमिकल फार्मूले सिर्फ रट लेने से काम नहीं होता है। कॉन्सेप्ट डेवलप करने के लिए, चीज़ों को आगे बढ़ाने के लिए, रिसर्च में जाने के लिए या कल होकर के किसी उस कोर कॉम्पिटिशन पे जॉब लेने के लिए प्रैक्टिकल नॉलेज की ज़रूरत है, एक्सपेरिमेंट बेस्ड लर्निंग की ज़रूरत है।
जो बहुत सारे इंस्टीट्यूशन लैक करते हैं। उनके पास प्रॉपर सुविधा नहीं है, प्रॉपर इक्विपमेंट्स अवेलेबल नहीं है कि वो इस तरह की व्यवस्था कर सके और बच्चों को एक्सपेरिमेंट और प्रैक्टिकल के आधार पर सिखा सकें चीज़ों को, जिसकी कमी है हमारे देश में और बच्चे उससे प्रभावित होते हैं। मार्क्स को हमेशा से ज़्यादा महत्व दिया जाता है, टैलेंट को इग्नोर किया जाता है। ऐसा होता आ रहा होता रहा है हमारे देश में, इसमें कोई शक नहीं है। स्टूड और इन सब के कारण, ये सब जो सारी कमियां रही हैं, इन सब के कारण क्या होता है कि students become jack of all trade but master of none. हर तरह की ज्ञान उनके पास ज़रूर आ जाता है, हर तरह की बातों का उनको ज़रूर भान होता है, बट किसी एक चीज़ में वो मास्टरी नहीं कर पाते हैं। सपोज़ एक एग्जांपल मैं लेता हूँ, जैसे कि कोई इंजीनियरिंग बैकग्राउंड का बच्चा है, मेडिकल बैकग्राउंड के बच्चे हैं, या एम बी ए ग्रेजुएट है, कॉमर्स का विद्यार्थी है, आर्ट्स का विद्यार्थी है। अगर उनको एम्प्लॉयमेंट चाहिए होता है, मैक्सिमम केस में अगर इस चीज़ को हमारा विदेश में देखते हैं तो जनरल कंपटीशन के एग्ज़ाम है, जैसे बैंकिंग सेक्टर में जाने के लिए एग्ज़ाम है, रेलवे में जाने के लिए एग्ज़ाम है, एस एस सी की परीक्षाएँ हैं, यू पी एस सी की परीक्षाएँ हैं, बी पी एस सी की परीक्षाएँ हैं, या दूसरे स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के, या इसके अलावा और भी जो कुछ परीक्षाएँ होती हैं, तो उन परीक्षाओं में हम देखते हैं कि हर क्षेत्र के बच्चे एप्लीकेंट्स के तौर पर अवेलेबल होते हैं, एस्पिरेंट्स होते हैं। क्यों? क्योंकि इंजीनियरिंग के बच्चों को इंजीनियरिंग के क्षेत्र में जॉब नहीं मिली है या जॉब है ही नहीं। एम बी ए के बच्चों को अपने उस फील्ड में जॉब नहीं मिली है, कॉमर्स के बच्चों को अपने फील्ड में जॉब, आर्ट्स के बच्चों को अपने फील्ड में जॉब। तो ये जनरल कंपटीशन में ये सारे बच्चे हमको देखने को मिलते हैं। तो एम्प्लॉयमेंट लेने के लिए, चूँकि बेरोज़गारी इतनी है, तो एम्प्लॉयमेंट लेने के लिए बच्चा इस इन सारे एग्ज़ाम से संबंधित जितने भी विषय होते हैं उन सारे विषयों का अध्ययन करता है, हर एग्ज़ाम के पैटर्न के हिसाब से अपने आप को तैयार करता है, अलग अलग तैयारी से, जिसमें बहुत सारे कुछ बच्चे निकल जाते हैं किसी एग्ज़ाम में और बहुत सारे बच्चे हैं जो विफल हो जाते हैं इसमें। तो अनएम्प्लॉयमेंट का एक पूल बढ़ता चला जाता है। वो बच्चा सब कुछ जानते हुए भी, पढ़ते हुए भी, समझते हुए भी उसकी रोज़गार उसको रोज़गार नहीं मिल पाता है। तो इसलिए कहते हैं कि students become jack of all trade but master of none. तो ये सारी खामियां रही हैं हमारे देश में, जिसको डील करना बहुत ज़्यादा आवश्यक था आवश्यक था। शिक्षा व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए कि बच्चा अपने पैशन के हिसाब से अपने प्रोफेशन को चुन सके और आगे बढ़ सके। उसके ऊपर कोई चीज़ थोपा ना जाए, उसके ऊपर कोई फोर्स ना किया जाए किसी चीज़ को। अपने टैलेंट, अपने इंटरेस्ट के हिसाब से वो सब्जेक्ट चुन सके। उसके पास चॉइस होना चाहिए सब्जेक्ट्स का, सो that कि अपने आप को वो काबिल बना सके। और इस समय में इक्कीसवीं सदी के हिसाब से, आने वाले समय के हिसाब से ये बेहद आवश्यक है कि हम अपनी मानसिकता को इस जिस तरह से हम बाकी चीज़ों में अपने आप को बदले हैं, तो शिक्षा के क्षेत्र में भी अपने आप को बदलें। हमारे देश में शिक्षा में मॉरल एजुकेशन, वैल्यू एजुकेशन की कमी रही है।
ऐसा हमारे ए पी जे कलाम सर ने कहा है इस बात को कि value education is the most important thing that you can impart in education, जिसकी आवश्यकता है हमारे देश में निश्चित तौर पर, जिसकी कमी होती भी दिख रही थी हमारे जनरेशन में, हमारे इस प्रेजेंट जनरेशन में। तो इस चीज़ को भी डील करना बेहद आवश्यक था। उनको एथिकली तैयार करना, उनको वैल्यू बेस्ड एजुकेशन देना, ये आवश्यकता था आवश्यक था, जिसके लिए सोचा गया है हमारे इस नए एजुकेशन पॉलिसी में। तो इन कमियों को जानने के बाद अब हम लोग समझते हैं कि आखिर हमारे इस नए एजुकेशन पॉलिसी में क्या क्या बदलाव किए गए हैं और किस प्रकार से ये नया होगा, कौन कौन सी व्यवस्थाएं हैं जो इसमें की जाएगी, कौन कौन सी प्रॉब्लम है जिनसे डील किया जाएगा। और ये जो सारी चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे समझाई, ये जो सारे डिमेरिट्स हैं हमारे एजुकेशन सिस्टम को, इनको एक एक करके कैसे डील किए जाएंगे, अगर हम पॉलिसीज़ के बारे में समझ लें तो निश्चित तौर पर ये समझ में आ जाएगा कि ये सारे प्रॉब्लम यहाँ पर डील किए जाएंगे। चलिए तो समझते हैं। सबसे पहला जो चीज़ है वो ये है कि यहाँ पे एग्जिस्टिंग एकेडमिक स्ट्रक्चर जो है वो टेन प्लस टू का फॉर्मेट है। टेन ईयर्स का ये एजुकेशन और टू इयर्स का जो हायर सेकेंडरी एजुकेशन होता है। लेकिन हमारे इस नए एकेडमिक स्ट्रक्चर में हमको देखने को मिलता है कि फाउंडेशनल लेवल पर एक एजुकेशन सिस्टम बना, प्रिपरेटरी पे बना, मिडिल और सेकेंडरी। ये फाइव इयर्स का फाउंडेशनल, प्रिपरेटरी थ्री इयर्स का, मिडिल स्कूल जो है वो थ्री इयर्स का और फिर सेकेंडरी एजुकेशन जो है वो चार साल का है। हर लेवल के लिए निश्चित आयु सीमा निर्धारित है। जैसे पहला जो थ्री इयर्स का एजुकेशन होगा उसमें आंगनवाड़ी, प्री स्कूल और बाल बाल वाटिका शामिल होंगे। बच्चे जो इसमें हैं वो तीन से छः साल के होंगे। जो उसके बाद जो दो दो साल का एजुकेशन है क्लास वन और क्लास टू का, उसमें छः से आठ साल के बच्चे होंगे। फाउंडेशनल स्टेज में जो पढ़ाई होगी उस पढ़ाई का जो माध्यम होगा that will be multi level, that will be play based, activity based learning. किताबों का बोझ बिल्कुल नहीं होगा, न के बराबर होगा, और एक्टिविटी और बाकी सारी चीज़ों के माध्यम से पढ़ाई होगी। प्रिपरेटरी स्टेज की बात करते हैं तो ये भी प्ले बेस्ड होगा, डिस्कवरी बेस्ड होगा, एक्टिविटी बेस्ड होगा और इंटरैक्टिव इंटरैक्टिव क्लासरूम लर्निंग होगा। यहाँ पर भी हमको देखने को मिलता है कि बच्चों के पास जो बैग में जो किताबों का बोझ होगा निश्चित तौर पर कम होगा और खेल कूद के माध्यम से, डिस्कवरी के माध्यम से एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग होंगी जिसमें प्रैक्टिकल ज्ञान दिया जाएगा उनको। एक्सपेरिमेंट बेस्ड हो सकता है कि इसमें इंक्लूजन कुछ किया जाए शिक्षा व्यवस्था लर्निंग के प्रोसेस में, जिससे बच्चों का ओवरऑल डेवलपमेंट होगा। वो किताबी कीड़े नहीं बनेंगे, वो सीखेंगे जो अपने लाइफ में वो इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, आने वाले समय के लिए वो अपने आप को तैयार कर सकते हैं। इस समय में उनकी जो समझदारी होगी उसी समय में वो बढ़ती चली जाएगी। सबसे बड़ी बात है कि इसमें कोई भाषा का बंदिश नहीं लगा होगा, कोई भाषा उन पर थोपी नहीं जाएगी। आगे पढ़ेंगे इसके बारे में। भाषा उन पर थोपी नहीं जाएगी, वो अपने लैंग्वेज में चीज़ों को पढ़ सकते हैं। ये सबसे बड़ी बात है शिक्षा की, इस नई व्यवस्था की।
उसके बाद जो मिडिल बेस्ड मिडिल स्टेज की जो पढ़ाई होगी वो एक्सपेरिमेंटल लर्निंग पे बेस्ड होगी। साइंस के क्षेत्र में, मैथमेटिक्स के क्षेत्र में, आर्ट्स के क्षेत्र में, सोशल साइंसेज के क्षेत्र में, ह्यूमैनिटीज़ के क्षेत्र में। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि एक्सपेरिमेंटल बेस्ड लर्निंग होगी। रट्टा मार पढ़ाई, किताबों के बोझ, किताबों में जो लिखे गए टेक्स्ट है उनको बहुत ज़्यादा रटने की आवश्यकता नहीं है। चीज़ों को समझने की आवश्यकता है, देखने की आवश्यकता है और ऐसे इस माध्यम से पढ़ने की आवश्यकता है कि चीज़ें जो मैं पढ़ूँ, जो मैं समझूँ, उसको अपने लाइफ में इम्प्लीमेंट कर सकूँ। एक ऐसी पढ़ाई जो इफ़ेक्टिव हो, एक ऐसी पढ़ाई जो प्रोडक्टिव हो, इसको ध्यान दिया गया है। सेकेंडरी स्टेज की जो पढ़ाई होगी वो that will be multi disciplinary study, critical that will promote greater critical thinking, flexibility and student choice of subject. This was very important, this was very important. Student choice of subjects हमारे देश में इस चीज़ की कमी रही है, बहुत बड़ी कमी रही है। टेंथ के पास करने के बाद बच्चों के पास बेसिकली तीन, ज़्यादा से ज़्यादा तीन ऑप्शन होते हैं। साइंस वो ले सकता है, कॉमर्स ले सकता है, आर्ट्स ले सकता है, लेकिन सब्जेक्ट्स की जो कमी है, सब्जेक्ट्स चुनने का जो उनको उनको जो चॉइस दिया जाता है, जो फ्रीडम दिया जाता है, वो बहुत कम मिलता है। लेकिन अब इस बदले हुए व्यवस्था में बच्चे अपने हिसाब से सब्जेक्ट्स को चुन सकते हैं। एक साइंस का बच्चा आर्ट्स भी पढ़ सकता है, कॉमर्स का बच्चा साइंस भी पढ़ सकता है। ऐसी कुछ व्यवस्था यहाँ पर दी गई है। तो ये बहुत अच्छा सुधार है जो बच्चों को अभी के हिसाब से तैयार करेगा। ओके, तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो सबसे मुख्य बात है हमारे इस शिक्षा, नई शिक्षा नीति का, कि उसने शिक्षा के बेसिक स्ट्रक्चर को चेंज किया है। The new educational The new national education policy is going to bring a significant change in India's education system. It is set to replace three decade old education policy, and the key pointers of the policy include the replacement of ten plus two system with a new structure of five plus three plus three plus four system in the school education. A design of five plus three plus three plus four system covering four stages has been structured to replace ten plus two system in order to reinforce the holistic development of the student. Clear है? चलिए, इसके अलावा अगर अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन की बात करते हैं तो उसमें बच्चों के ऊपर, बच्चे के किन किन एस्पेक्ट पे ध्यान दिया जाएगा वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। It will encourage developing curiosity in students, जो बहुत आवश्यक है। बच्चों में प्रश्न पूछने की क्षमताएं बढ़ाई जाएंगी, क्यूरियोसिटी डेवलप करने की बात होगी ताकि बच्चा जो भी नया चीज़ देख रहा है, अपने इर्द गिर्द समझ रहा है, वो क्यूरियस होते हुए उन चीज़ों को सवाल कर सके और उन चीज़ों के बारे में सही नॉलेज गेन सके गेन कर सके। लॉजिकल थिंकिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग पर ध्यान दिया हो ध्यान दिया जाएगा। आर्ट्स, क्राफ्ट्स एंड म्यूजिक पर पूरा ध्यान होगा। Relationship with nature, this was very important. Environment के साथ उनका अपना रिश्ता कैसा हो, स्ट्रॉन्ग रिलेशन कैसा बने, इस बात पे पूरा ध्यान रहेगा। उनको कलर, शेप्स, अल्फ़ाबेट्स, नंबर्स सिखाने पे ध्यान दिया जाएगा।
Team work and collaboration, this is a very good thing to be introduced, कि उनको टीम में काम करना, कोलैबोरेशन में काम करना सिखाया जाएगा। That will that will impart a very good behaviour in them. Play based and discovery based learning होगी, एथिक्स का ज्ञान उनको मिलेगा, self identity and etiquette behaviour and emotional development, उनके इमोशनल डेवलपमेंट पे भी ध्यान दिया जाएगा। This is one of the very good thing about this new education policy कि बच्चों के इमोशनल क्वेश्चन पे ध्यान दिया जाएगा। वो आज का बच्चा जो मोबाइल फ़ोन्स और बाकी इंटरनेट की चीज़ों को देखते हुए जो रट्टा मार पढ़ाई है, उन पढ़ाई के बुरे प्रभाव ये होते थे कि उनका इमोशनल क्वोशेंट जो होता था वो दिन प्रतिदिन डाउन होते जा रहे थे। उन लोगों को हम लोग देख सकते हैं, कई बार अखबारों में ये खबर आते रहता है कि, कि कोई मतलब किसी गेम्स में इन्वॉल्व होकर के गेम्स के एडिक्शन होते हुए बच्चे ने कोई गलत कदम उठा लिया, वो मेंटली वो उतना फिट नहीं रहता है। बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स हम लोगों को आए दिन सुनने को मिलते हैं। उसका कारण ये, बच्चे अपने माता पिता के साथ अच्छा बिहेव नहीं कर पाते हैं, बड़े बुजुर्गों के साथ अच्छा बिहेव नहीं कर पाते हैं, या फिर एनवायरनमेंट में मौजूद डिफरेंट एलिमेंट्स जो है जानवरों के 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 प्रति उनकी उतनी संवेदनशीलता नहीं बढ़ पाती है। This is this is because उनके इमोशनल क्वेश्चन पे कभी ध्यान नहीं दिया जाता है। लेकिन हमारे इस नई शिक्षा नीति में इस बात का ध्यान रखा जाएगा और ये बहुत अच्छी बात है। इसके बाद अगर करिकुलम की बात करते हैं तो करिकुलम घटाया गया है। घटाया इसलिए गया गया है क्योंकि हम लोग कोर एसेंशियल्स की बात करेंगे। बिना बात का पढ़ाई जो था या फिर ऐसे सब्जेक्ट्स जिसमें बच्चे को मन नहीं लगता था, क्योंकि यहाँ पर चॉइस ऑफ सब्जेक्ट दिए गए हैं, चॉइस ऑफ सब्जेक्ट पे ध्यान दिया गया है, तो बच्चों को ज़बरदस्ती कोई ऐसा सब्जेक्ट नहीं थोपा जाएगा उनके ऊपर जिनको जिनको पढ़ने में उनको मन नहीं लगता हो या इंटरेस्ट का नहीं हो। हर बच्चा विशेष गुण का है, वो अपने हिसाब से सब्जेक्ट को चुनने की उसको आज़ादी होगी। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट बात है। Critical thinking, focus on critical thinking, inquiry, discovery, discussion and analysis based teaching, learning methods for holistic education, इन सब बातों पर ध्यान दिया जाएगा। इंटरैक्टिव क्लासेस होंगे with reduced dependency on text book learning. Questions from student will be promoted, very important point to be noted. ये हमारे व्यवस्था में कमी रही है। हम सभी लोग जो शिक्षा स्टूडेंट रहे हैं या टीचर हैं इस बात से सहमत होंगे। कुछ जगहों को छोड़ करके मैक्सिमम प्लेसेस में इस चीज़ को प्रमोट नहीं किया जाता है। अवेयरनेस की कमी है या जागरूकता की कमी है, लेकिन ये कमी है हमारे देश में। क्वेश्चंस पूछने के लिए बच्चों को इनकरेज नहीं किया जाता है। ये वीडियो देख रहे हैं बहुत सारे बहुत सारे लोग इस बात से सहमत होंगे कि हमारे पूर्व राष्ट्रपति Shri A P J Abdul Kalam sir हमेशा अपने इंटरव्यूज़ में इस बात को प्रमोट करते आए हैं।
उनका इंटरव्यूज़ कई जगह मौजूद है यूट्यूब पर और बाकी प्लेटफॉर्म्स पर, और वो हमेशा बच्चों से प्रश्न पूछते हैं और उनको इनकरेज करते हैं कि आप उनसे प्रश्न पूछिए। उन्होंने इस बात को कहा है कि जब तक आप सारे प्रश्नों के जवाब आपको नहीं मिलते हैं, आपके पास सही ज्ञान, सही इन्फॉर्मेशन नहीं होगा, और अगर ये लैक होता है तो फिर आप अपने आप को सही तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं कर सकेंगे। तो ये एक बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छा पॉइंट है जिस पर हमारी इस नई शिक्षा नीति जो है वो उस पर फोकस करेगी। एक्सपेरिमेंटल लर्निंग होगा हमारे इस नई शिक्षा नीति के तहत। Fun, creative, collaborative, exploratory activities in classroom for experimental learning and deeper student learning. Okay, curriculum and pedagogy to be transformed by two thousand twenty-two to promote skill based and minimize rote based learning. Rote based learning को कम करने की बात यहाँ पे हो रही है। Revision of N C F for school education and N C F for teacher education two thousand nine by two thousand one, इसमें बदलाव की बात होगी। दो हज़ार इक्कीस तक बदलेगा ये पद्धति। शिक्षा शास्त्र की बात करें, पेडागॉजी पेडागॉजी की बात करें तो फिर टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को चेंज किया जाएगा, इसको ट्रांसफॉर्म किया जाएगा। क्यों? क्योंकि एक्सपीरियंशियल लर्निंग है, एक्सपीरियंशियल लर्निंग है, focus on experiential inquiry and discovery based teaching learning methods, arts, sports, story telling, integrated pedagogy होगा हमारे पास। प्रमोशन ऑफ पीयर ट्यूटरिंग, मतलब कि एक दूसरे से सीखने की व्यवस्था होगी, इसमें को इनकरेज किया जाएगा। Promoting peer tutoring as voluntary joyful activity under supervision of teacher, मतलब एक स्टूडेंट दूसरे स्टूडेंट्स को सिखा रहा होगा, कुछ टास्क दिया जाएगा उनको कि अपने दूसरे सहपाठियों को आप समझाएं, सिखाएं, उनको टीचर बनने का मौका दिया जाएगा। तो this will encourage some qualities in them. ऐसा होना चाहिए हमारे क्लासेस में, बट ऐसी व्यवस्था अभी फ़िलहाल नहीं है। एक जैसा सिस्टम है, टीचर आए टीचर ही पढ़ाएंगे, और ऐसा कोई आ, कोई कुंज किस किसी खास जगहों को छोड़ करके बाकी जगहों पे ऐसी व्यवस्था नहीं है, इस चीज़ को इनकरेज नहीं किया जाता है। इसके साथ साथ इक्वल वेटेज की बात कर रहे हैं, no hard separation between curriculum and co curricular extra curricular area. इसमें किसी तरह का कोई डिफरेंस नहीं किया जाएगा, कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं होगा। अभी हम लोग करिकुलम एक तरफ रखते हैं, एक्स्ट्रा करिकुलम एक तरफ लिखते हैं, को करिकुलर दूसरे तरफ लिखते हैं। हर में अलग अलग एक्टिविटीज़ को सम्मिलित किए हुए हैं, किसी को करिकुलम में बांटे में हैं, किसी में किसी को को करिकुलर बोलते हैं, किसी को एक्स्ट्रा करिकुलर बोलते हैं। अब ऐसी नई व्यवस्था में इसके इनके बीच में कोई खास सेपरेशन नहीं होगा, सब एक से एक दूसरे से इंटीग्रेटेड होंगे और इंटीग्रेटेड लर्निंग की व्यवस्था होगी हमारे पास।
साथ साथ freedom of choosing a variety of subject combination to be provided, तो बहुत अच्छी बात है हमारे लिए। Bagless days bagless days to be scheduled in academic calendar, मतलब एक एकेडमिक कैलेंडर में कुछ दिन ऐसे निर्धारित किए जाएंगे एक साल के अंतर्गत जहां बच्चों को किसी भी प्रकार का कोई बैग बैगों में किताब लेकर के नहीं जाना होगा, वो बस ऐसे ही स्कूल जाएंगे और they will learn through different methods of teaching, they will go through different processes of learning. किताब तो ये दिखाता है कि हाँ, आजकल जो हम लोग देखते हैं जनरली छोटे बच्चे को अगर देख लिया जाए तो बच्चे छोटे होते हैं लेकिन उनके कंधे पर जो बैग टंगा होता है वो उनसे बड़ा होता है। बच्चों का वज़न कम होता है लेकिन बैग का वज़न ज़्यादा होता है। ये देख करके बड़ा बुरा लगता है, चूँकि मैं भी एक शिक्षक हूँ, ऐसा होना नहीं चाहिए। तो इसलिए मैं भी चाह रहा था कि इस व्यवस्था में बदलाव हो और सरकार ने काफ़ी अच्छा कदम उठाया है इस पार्टिकुलर पॉइंट को ध्यान में रखते हुए। Use and integration of technology, जिसकी आवश्यकता थी, बेहद आवश्यकता थी, इसकी बात मैंने शुरुआत में वीडियो में की है। Integration of technology enabled pedagogy in classes six to twelve, six to twelve के क्लासेस में टेक्नोलॉजी को इंक्लूड टेक्नोलॉजी को प्रमोट किया जाएगा, टेक्नोलॉजी बेस्ड लर्निंग को प्रमोट किया जाएगा, शिक्षा व्यवस्था में, शिक्षा शास्त्र में टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस किया जाएगा, जो बहुत ज़्यादा आवश्यक है आज के दौर में। Text book with local content and flavour, text book को कुछ इस प्रकार से डिज़ाइन किया जाएगा कि उसमें कुछ लोकल कंटेंट हो और ताकि किताबें और ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएं, बच्चे किताब पढ़ने में और ज़्यादा मन लगाएं और किताबों से सिर्फ शब्दों को पढ़ने ना मिले, कुछ एक्सपीरियंस लेने को मिले, इंटरेक्टिव बुक बनाएं। तो all text book to contain only essential core material by capturing any desired nuances, supplementary material as per local context and needs. Okay, affordable, high quality and energized textbooks to be provided along with free digital version on Diksha platform. Diksha platform पर हाई क्वालिटी और काफ़ी अच्छे तरीके से तैयार टेक्स्ट बुक्स प्रोवाइड किए जाएंगे दीक्षा प्लेटफॉर्म पर digital version. States to prepare their own curricula and text book based N C E R T based on N C E R T curriculum and textbooks, incorporating state flavor and material as needed. States को ये आज़ादी दी जाएगी कि वो अपने हिसाब से टेक्स्ट बुक का निर्माण करें एन सी ई आर टी के करिकुलम को ध्यान रखते हुए, ताकि स्टेट हर स्टेट के जो अपने विशेष गुण हैं उन विशेष गुणों का उसमें व्याख्या किया गया हो उस उन किताबों में, ताकि बच्चे जिस स्टेट के हैं उस स्टेट के बारे में काफ़ी अच्छा ज्ञान हो उनको और एक इंटरेस्ट जगे उनको पढ़ने में। Concerted efforts through suitable changes in curriculum and pedagogy to significantly reduce the weight of school bags and textbooks. इस बात पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है कि reduce the weight of school bags and textbooks. Okay, हॉलिस्टिक प्रोग्रेस कार्ड, ये काफ़ी अच्छा बात है हमारे इस नए शिक्षा नीति का कि प्रोग्रेस कार्ड जो बनेगा उसमें बहुत कुछ होगा जो नया होगा, जो अभी तक हम लोगों ने नहीं देखा है। जैसे कि states and union territory to redesign progress cards in schools to make them holistic, three sixty degree multi dimensional report तैयार होगा। Progress card will include self assessment, मतलब बच्चों को खुद को असेस करने का एक सुविधा प्रदान किया जाएगा। पीयर असेसमेंट मतलब उसके जो सहपाठी है वो उनको असेस कर पाएंगे, और टीचर असेसमेंट, इन तीनों चीज़ों को उस प्रोग्रेस कार्ड में इंक्लूड किया जाएगा। ये बहुत अच्छा कदम है। एक तरफ बच्चे खुद को जज कर पाएंगे, खुद को मार्क्स दे पाएंगे कि भाई वो कितना सेटिस्फाइड है अपने उठाए गए कदम से या अपने द्वारा किए गए मेहनत से। साथ में उनके जो फ्रेंड्स है, उनके जो क्लासमेट्स है, उनको भी मौका मिलेगा कि वो अपने सहपाठियों को मार्क्स दे सके, उनको असेस कर सके, और टीचर जो असेसमेंट जो करते हैं वो तो खैर है। तो ये तीनों चीज़ को इंक्लूड किया जाएगा जिससे प्रोग्रेस कार्ड और अच्छा इंटरेस्टिंग बनेगा और बच्चे और ज़्यादा मेहनत करेंगे। सिर्फ मार्क्स के आधार पर प्रोग्रेस कार्ड नहीं बनेगा। These cards also are to reflect the progress and uniqueness of learner in the cognitive, affective, socio-emotional, psychomotor domains. In cards में जो प्रोग्रेस जो होगा, प्रोग्रेस रिपोर्ट जो तैयार होगा, that will also reflect the uniqueness of learner. हर एक बच्चे का जो यूनिक बातें हैं उस यूनिक चीज़ों को ध्यान देगा, उस यूनिक चीज़ में वो बच्चा कितना प्रोग्रेस किया, आ, उसका सोशल इमोशनल बिहेवियर कैसा है, और साइकोमोटर डोमेन्स, उसके डिफरेंट साइकोमोटर डोमेन्स को वो चेक करेगा, उसके ऊपर रिपोर्ट तैयार होगा। तो many things are there in this new holistic progress card that has been said in this new education policy, जो हमारे अभी के प्रोग्रेस कार्ड से काफ़ी ज़्यादा अलग होने वाला है और बच्चों को काफ़ी अलग तरीके से तैयार करेगा। परीक्षाएं, ये प्रोग्रेस कार्ड अगर बन रहा है तो निश्चित तौर पर परीक्षाओं का जो माध्यम होगा वो भी काफ़ी अलग होगा, तभी इस प्रकार के प्रोग्रेस कार्ड का निर्माण किया जा सकता है। Progress in project based and inquiry based learning, quizzes, role plays, group work, portfolio that is to be included in report card. Report card में ये सब भी शामिल होगा कि उनका प्रोग्रेस बाकी सारे जो एक्टिविटीज़ है, जैसे इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग में, क्विजेज में, उनके रोल प्लेज में, ग्रुप वर्क में और डिफरेंट पोर्टफोलियोज में जो उनका परफॉर्मेंस रहा है, उन परफॉर्मेंस को भी इंडिकेट कर रहा होगा। The holistic progress card will actively involve parents in their children's education and development. ये जो प्रोग्रेस कार्ड होगा उसमें पेरेंट्स का भी काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान होगा अपने बच्चे के प्रोग्रेस कार्ड को प्रिपेयर करने में। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। So this is very very attractive thing about this new policy और काफ़ी ज़्यादा सराहनीय सराहना इसकी होनी चाहिए। और पूरी उम्मीद है कि जिस प्रकार से ये पॉलिसी में इन बातों को कहा गया है, ठीक उसी प्रकार से ये इम्प्लीमेंट भी हो जाए तो बहुत अच्छी हो बहुत अच्छी बात होगी हमारे बच्चों के लिए।
Artificial intelligence based software to be developed to help track growth through school years and to help students make optimal career choices. A I based software की डेवलपमेंट होगी ताकि हर बच्चे का ग्रोथ ट्रैक किया जा सके कि स्कूल स्कूल के शिक्षा के दौरान उसने कैसा ग्रो किया है, और फिर बच्चों को उसके हिसाब से उनके करियर ऑप्शंस को चुनने में वो ए आई बेस्ड सॉफ्टवेयर जो है वो उसको मदद करेगा, ताकि बच्चा अपने स्कूलिंग करियर में जिसका जिस तरह का उसका परफॉर्मेंस रहा डिफरेंट सब्जेक्ट्स में या डिफरेंट एस्पेक्ट्स में, वो उस हिसाब से अपने करियर को चूज़ कर सके। वो गाइड मिलेगा, जो कमी है आज की शिक्षा व्यवस्था में। बच्चे टेंथ कर लेते हैं, उनको ये पता नहीं होता है कि साइंस लेना है या फिर आर्ट्स लेना है या कॉमर्स लेना है। बच्चे ग्रेजुएशन कर लेते हैं but they don't know at what they have to do, in what field they have to do, they don't know much about the their career options. वो तलाशते रहते हैं, वो करियर काउंसलिंग ढूंढते हैं कि वो कौन सा सही करियर होगा उनके लिए। तो ये कमी जो है वो ये कमी यहाँ पर दूर होगी। इसके बाद बच्चों की बात कर लिए तो निश्चित तौर पर टीचर जो पिलर्स होते हैं किसी भी शिक्षा व्यवस्था का, उनके लिए भी बहुत सारे प्रावधान इस नई शिक्षा नीति में मौजूद है और बहुत कुछ ऐसा होगा जो शिक्षकों के लिए नया होगा। और उम्मीद है अगर शिक्षक अच्छे होंगे तो सीधी सी बात है कि शिक्षा अच्छी होगी। जैसे कि all teacher education programs to be conducted within composite multi multi disciplinary institutions, new and comprehensive national curriculum framework national curriculum framework for teacher education by two thousand one, दो हज़ार इक्कीस तक ये एन सी एफ आएगा शिक्षकों के एजुकेशन के लिए, करिकुलम आएगा। N T A testing for admission to B E B Ed, stringent action against sub standard and stand alone teacher education institutions. वैसे इंस्टीट्यूशन जो कार्य जो सही से कार्य नहीं कर रहे हैं टीचर एजुकेशन से संबंधित इंस्टीट्यूशन जो हैं उनके ऊपर स्ट्रिंजेंट एक्शन लिए जाएंगे, उनको बंद कराया जाएगा। National Higher Education Regulatory Council N H E R C to function as a single point regulator for higher education sector including teacher education. साथ साथ only educationally sound multidisciplinary and integrated teacher education programs to be made available, very important. Merit based scholarship for four year B Ed integrated. Setting up of national mission for mentoring with a large pool of outstanding senior retired faculties. Teacher eligibility test at all stages will be strengthened. ये सारी कुछ बातें हैं जो टीचर से संबंधित हैं, टीचर से टीचर से संबंधित उठाए गए कदम हैं या लिए जाने वाले कदम हैं जो इस नेशनल पॉलिसी के अंतर्गत समाया हुआ होगा और ये टीचर्स को टीचर्स की क्वालिटी को इम्प्रूव करेगा। टीचर्स की क्वालिटी बढ़ेगी तो निश्चित तौर पर टीचिंग की क्वालिटी बढ़ेगी और फाइनली स्टूडेंट्स अच्छे निकलेंगे, शिक्षा अच्छी होगी। तो ये एक इम्पॉर्टेंट बात है बाकी सारे इम्पोर्टेंट बातों के अलावा।
टीचर के रिक्रूटमेंट और डिप्लॉयमेंट में भी कुछ बदलाव लाने की बात इसमें कही गई है, उसको और सशक्त बनाने की बात कही गई और बेहतर बनाने की बात कही गई है। जैसे कि जो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट है उसको स्ट्रेंथन करने की बात इसमें है। साथ साथ tech based planning for teacher recruitment, technology based planning and forecasting of teacher recruitment to assess expected subject wise teacher vacancies over next two decades. अगले दो डिकेड्स में ऐसा होने की संभावना है कि टेक्नोलॉजी बेस्ड प्लानिंग हो और फोरकास्टिंग हो कि टीचर के रिक्रूटमेंट कहाँ, किस क्षेत्र में, किस सब्जेक्ट की है, वो टेक्नोलॉजी बेस्ड पर आधारित होगी। सर्टिफिकेट कोर्सेज लाने की बात इसमें है। Developing a specialization for subject और generalist teachers, teaching children with disabilities, divyang children during pre service teacher preparation with synergy between N C T E and R C I. Transparent transfer system, मतलब कि online computerized system for teacher transfer to ensure transparency. साथ साथ test score and demonstration part of recruitment. इसमें क्या होगा कि subject score from T E T and N T A test and classroom demonstration to be taken into account for recruitment of subject teachers. इन सारी चीज़ को एक साथ इंक्लूड करने के बाद टीचर को रिक्रूट किया जाएगा उस आधार पर, तीनों चीज़ों के आधार पर, T E T, N T N T A या फिर जो क्लासरूम डेमोन्स्ट्रेशन हुए उन पे टीचर को जज करके फिर उनका रिक्रूटमेंट होगा। तो वेरी गुड, ये बहुत अच्छा पहल है। Restructuring of N C T E, N C T E को रीस्ट्रक्चर करने की बात इसमें ही इसमें इसमें कही गई है। तो ये सारे बातें हैं जो टीचर के रिक्रूटमेंट से संबंधित है। इसके पहले वाले स्लाइड में हमने देखा कि टीचर के एजुकेशन को बढ़ाने के लिए कौन कौन सी बातें कही गई, टीचर को रिक्रूटमेंट और उनके डिप्लॉयमेंट करने के लिए कौन कौन से बदलाव इसमें सजेस्ट की जा रही है, टीचर्स को एम्पावर करने की इसमें बात हो रही है। एम्पावरमेंट एक technology based comprehensive teacher recruitment planning forecasting exercise, इसकी बात हो चुके हैं हम लोग। हर स्टेट में ऐसा व्यवस्था होगा। करियर ग्रोथ अवेलेबल होगा टीचर के लिए, to be available for teachers within a single school stage, जैसे कि फाउंडेशनल, प्रिपरेटरी, मिडिल और सेकेंडरी। मतलब टीचर के पास भी अपने करियर को ग्रोथ करने की आ, करने का मौका होगा कि वो फाउंडेशनल से फिर प्रिपरेटरी, प्रिपरेटरी से मिडिल और सेकेंडरी में वो जा सके, प्रमोट हो सके। National professional standards for teachers by two thousand twenty two. Improving service environment through better infrastructure at school. Teachers to have more autonomy in choosing aspects of pedagogy in classroom teaching. Academic leadership positions to be made available for teachers. Teacher professional de- development, merit-based tenure track system, minimum fifty hours of continuous professional development. ये सारे कुछ चीज़ें हैं जिससे टीचर्स को एम्पावर करने की बात कही जा रही है, टीचर्स को इनकरेज करने की बात हो रही है, ताकि टीचर जो है काफ़ी इंटरेस्ट के साथ वो अपने पढ़ाई कराएं। उनके लिए भी जो ख्याल रखना चाहिए कि उनको प्रमोशन चाहिए या उनको अपनी आज़ादी होनी चाहिए कि वो किस प्रकार से अपने क्लास में वो पढ़ाना चाहेंगे उस चीज़ की पूरी आज़ादी उनको दी जाएगी। अपने हिसाब से वो पढ़ाने के तौर तरीक़ों को सेलेक्ट कर सकते हैं। प्रमोशन की इसमें बात कही गई है कि टीचर के प्रमोशन का भी पूरा ख्याल रखा जाएगा, उनके करियर ग्रोथ की पूरा ख्याल रखा जाएगा। टेक्नोलॉजी बेस्ड टीचर रिक्रूटमेंट होगा हर स्टेट में। ये सारी बातें हैं टीचर्स के लिए। वोकेशनल एजुकेशन भी सभी स्तरों पर इसका ध्यान रखा गया है इसमें कि वोकेशनल एजुकेशन को भी इंटीग्रेट किया जाए हर स्तरों पर। जैसे कि प्रैक्टिस बेस्ड करिकुलम करिकुलम होगा, practice based curriculum for grade six to eight to appropriately designed. Skill gap analysis की बात इसमें है, focus areas based on skill gap analysis and mapping of local opportunities. Open distance learning को महत्व दिया गया है इस पॉलिसी में, ये बहुत अच्छी बात है। एक्सपोजर टू वोकेशनल एजुकेशन दो हज़ार पच्चीस तक लगभग पचास परसेंट ऑफ जो लर्नर्स होंगे shall have exposure to vocational education, ये very important point to be noted. Lok Vidya, knowledge developed in India will be made accessible to student, this is another important point. Skills framework है, national skills qualification framework will be detailed further for each discipline, vocation and profession. Vocational crafts की बात कर रहे हैं कि all students of six to eight will intern with local vocational experts such as carpenters, gardeners, potters, artist to develop a vocational craft. तो ये इंटर्नशिप की बात हो रही है कि छः से आठ कक्षा के जो छात्र होंगे उनको लोकल वोकेशनल एक्सपर्ट्स के साथ इंटर्न करने का मौका मिलेगा। तो ये उनके स्किल्स को डेवलप करेगा, उनसे उनसे रूबरू करवाएगा उनके एनवायरनमेंट से और बाकी सारी चीज़ों से। ये बहुत ज़रूरी है उनके अंदर वैल्यूज़ और एथिक्स एंड अदर थिंग्स को प्रमोट करने के लिए, उनको डेवलप करने के लिए, उनके उनके जानने के लिए, संवेदनशील बनाने के लिए बहुत सारी ऐसे अच्छे अच्छी बातें हैं इन सारे सिस्टम की जो इसमें इंट्रोड्यूस करने की बात हो रही है। परख, सेटिंग अप ऑफ परख, ये इंपॉर्टेंट हाईलाइट है। Setting up of national centre for performance assessment, review analysis of knowledge, holistic development of Parakh. Okay, मतलब कि ये परफॉर्मेंस असेसमेंट होगा एक तरह का। इसका ऑब्जेक्टिव क्या क्या होंगे तो setting norms, standards for and guidelines for assessment and evaluation, guiding state achievement survey, conducting national achievement survey, monitoring achievement of learning outcomes in the country. ये परख के द्वारा किया जाएगा ये सब कुछ। इसके दो एस्पेक्ट्स है, असेसमेंट है, shift towards competency based assessment, मतलब कि बच्चे का कॉम्पिटेंसी किस क्षेत्र में है इस चीज़ को ये असेस करेगा। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी स्किल्स को ये प्रमोट करेगा, परख है। Promoting critical and creative thinking align to twenty first century classrooms in classrooms, very important. हमारे हिसाब से, हमारे जनरेशन के हिसाब से इसको तैयार किया गया, हमारे सदी के हिसाब से, इक्कीसवीं शताब्दी में हो रहे बदलाव के हिसाब से इस चीज़ को तैयार किया गया है, इस बात से ये पता चलता है।
Support for gifted students, students with special talents, वैसे स्टूडेंट जिनके पास स्पेशल टैलेंट्स है, स्पेशल क्षेत्र में उनका ध्यान है या उसमें अच्छा परफॉर्म करते हैं, तो उनको काफ़ी अच्छा प्रोत्साहन मिलने के प्रावधान इसमें रहेंगे हमारे इस नए एजुकेशन पॉलिसी में। जैसे pursue realm beyond general school curriculum, school curriculum के अलावा भी उनको सीखने का मौका दिया जाएगा। Project based clubs to be encouraged and supported and supported at all levels in school. Olympiads and competition in various to be conducted across the country. B Ed programs to allow specialization in education of gifted children, important. Education for interventions in rural areas and in regional languages to ensure widespread participation. साथ ही extensive use of technology to encourage talented and gifted children. N C E R T and N C T E will develop guidelines for education of gifted children. तो ये सारी बातें हैं जो कुछ स्पेशल जो गिफ्टेड चिल्ड्रन होते हैं, जो स्पेशल टैलेंट रखते हैं अलग अपने अपने क्षेत्रों में, उनको प्रमोट करने की बात हो रही है, उनके लिए सुविधा देने की बात हो रही है। और ये काफ़ी अच्छे तरीके से इसमें बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से इस चीज़ को किया जाएगा, जो अभी के शिक्षा पद्धति में इस चीज़ की कमी है। फिर ऑनलाइन एंड डिजिटल एजुकेशन की भी इसमें बात की गई है, जैसे कि inclusion and access, enhance educational access to disadvantaged groups including divyang students. Blended learning है, emphasis on effective models of blended learning. Content creation है, content creation, digital repository, dissemination of technology, integration in teaching, learning and assessment है। डिजिटल प्लेटफॉर्म्स को डेवलप करने की बात हो रही है, digital and ongoing I C T based educational initiatives to be optimized and expanded. Pilot studies की बात है इसमें, series of pilots to be conducted. Expansion of platforms जैसे कि दीक्षा, स्वयं, इन प्लेटफॉर्म्स को एक्सपैंड करने की बात इसमें हो रही है। ओके, और ये एक समरी है कि क्या क्या नए फीचर हैं हमारे इस नए एजुकेशन पॉलिसी में, जैसे कि preparation of schooling and elementary school level, इसके बारे में पूरा क्या क्या फीचर है इनको हम लोगों ने पढ़ लिया है। लिटरेसी एंड न्यूमरेसी मिशन होगा इसमें, बाल वाटिका को प्रमोट किया जाएगा और सेटअप ऑफ बाल भवन की बात है। स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर एंड रिसोर्सेज को डेवलप किया जाएगा, जिसके अंतर्गत स्पेशल एजुकेशन जोन्स बनाए जाएंगे, सामाजिक चेतना केंद्र बनाए जाएंगे, school complexes clusters to resource sharing हो गए। Holistic development of the student, student के हॉलिस्टिक डेवलपमेंट का ख्याल रखा गया और इनके अंतर्गत कौन कौन से फीचर्स हैं वो ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। फिर भी अगर बेसिक तौर पे बात करें तो इनोवेटिव पेडागॉजीज है, मतलब शिक्षा शास्त्र की जो व्यवस्था है वो काफ़ी इनोवेटिव होगा, टेक्नोलॉजी बेस्ड होगा, एक्सपीरियंशियल बेस्ड होगा, होलिस्टिक रिपोर्ट कार्ड की बात किए हैं, रिपोर्ट कार्ड बनाने का जो पूरा सिस्टम है वो चेंज होगा। वोकेशनल एजुकेशन को प्रमोट करने की बात इसमें है, जैसे कि integration from primary grades and ten days no back days, internship with local trades craftsman for grade six to eight, इसकी बात ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं। लोक विद्या मतलब लोकल आर्टिस्ट लोगों को बुलाया जाएगा और बच्चों को सिखाने की बात हो रही है उस माध्यम से, ताकि और ज़्यादा अपने देश के बारे में, उस लोकल क्षेत्र के बारे में बच्चे जान सके, समझ सके। टीचर रिक्रूटमेंट की बात कर रहे हैं तो टीचर रिक्रूटमेंट से संबंधित बहुत सारे प्रावधान इसमें है, उसकी डिस्कशन ऑलरेडी हम लोगों ने कर रखा है। जैसे four minimum qualification degree for teaching will be four year integrated B Ed degree by दो हज़ार तीस टू थाउजेंड थर्टी तक ऐसा होगा। Teacher recruitment based T E T N T A test and teaching demonstration, T E T mandatory for teaching, इसको मैंडेटरी बनाया गया है। Minimum fifty hours of in service training per teacher per year. National professional standards for teacher by two thousand twenty two. I T and database predictive planning for recruitment of students in T E Is and to move multidisciplinary college and user two thousand thirty, इसकी बात ऑलरेडी हम लोग पिछले सेक्शन में कर चुके हैं। Stringent action on non-performing teacher education institutions. Mandatory for every P H D student to do a module on teacher education. ठीक है। Role of government departments and bodies institutions, जिसमें कि जैसे कि state department to look after policy making, directorate of education to look after operations, S C E R T to look after academics and state school standards to set up minimum common standard for online self disclosure by all public and private schools. ये एक इम्पॉर्टेंट बात है। हर एक डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, डिफरेंट ऑर्गन है जो डिफरेंट एस्पेक्ट्स को डील करने वाला होगा, डिफरेंट अथॉरिटी लिए हुए। Random sampling of students from continuous online feedback on self disclosure by schools. Strengthening the Central Advisory Board of Education for developing, articulating, evaluating and revising the revision of education on a continuous basis in collaboration with M H R D and corresponding apex bodies of states. It's desirable that Ministry of Human Resource Development be redesigned, redesignated as Ministry of Education to bring the focus back on education and learning. M H R D को अब नया एजुकेशन डिपार्टमेंट, नया मंत्रालय बना दिया गया है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। ओके, तो ये सारे कुछ खास बातें हैं और बहुत बहुत खास बातें हैं हमारे इस नए एजुकेशन पॉलिसी में जो हम देख सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि इतना देखने और समझने के बाद, सुनने के बाद आप लोग निश्चित तौर पर इस बात से सहमत होंगे कि हमारे इस नए एजुकेशन पॉलिसी में ऐसा बहुत कुछ है जो शुरुआत में वीडियो के मेंशन किए गए जो कमियां थी, उन कमियों को ये दूर करेगा। ये सारी कमियां बिल्कुल पूरी तरह से ख़त्म हो जाएंगी और हम तैयार हो जाएंगे, हमारा यूथ, हमारा युवा तैयार हो जाएगा आने वाले भविष्य के लिए, जो भारत को मजबूत और सशक्त बनाएगा, ज्ञानवान बनाएगा। और जिस प्रकार से हम बाकी क्षेत्र में तरक्की कर रहे हैं, उसी प्रकार से हम शिक्षा के क्षेत्र में भी तरक्की करते हुए और सशक्त भारत का निर्माण करेंगे, इक्कीसवीं सदी का भारत बनाएंगे। ये बहुत अच्छी बात है और बहुत सोचा समझा गया नीति है, बहुत मेहनत से बनाया गया है, बहुत सारे लोगों का इन्वॉल्वमेंट है इसमें, बहुत सारे सर्वेज और बहुत सारे टीचर्स को, बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ को इस पूरे एजुकेशन पॉलिसीज़ को बनाने में, बहुत सारे शिक्षाविदों को की राय ली गई है इसको तैयार करने में। और जिस प्रकार का ये दिख रहा है, अगर ये सही मायनों में उस प्रकार से ये इम्प्लीमेंट होता है, और ऐसा उम्मीद है कि हो जाएगा, तो फिर हम बहुत अच्छे भारत का की कल्पना हम कर सकते हैं। एक सुलझा, समझदार और ज्ञानवान भारत का उम्मीद कर सकते हैं। भारत में अगर शिक्षा की बात करते हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं, जैसे कि part four of the Indian Constitution, article forty five, article thirty nine F of the Directive Principle State Policy has a provision for state funded as well as equitable and accessible education. यह संविधान का ये भाग जो एजुकेशन से डील करता हुआ है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। I mean may be शायद कोई क्वेश्चन आ जाए यहाँ से। उसके बाद forty second amendment to the Constitution nineteen seventy six में that moved education from state to concurrent list, ये कंकरेंट लिस्ट में इसको ले आया गया था इस बयालीसवें संविधान संशोधन के के according. The education policies by the central government provides a broad direction and the state governments are expected to follow it, but it is not mandatory. For the instance, for instance, Tamil Nadu does not follow the three language formula prescribed by the first education policy in nineteen sixty-eight. ठीक है, आ, इसको मैंडेटरी मतलब कि जो एजुकेशन पॉलिसी सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है, that is that has not been made mandatory for all the states to follow those. Exception में यहाँ पे एग्जांपल में यहाँ पे तमिलनाडु का दिया गया है कि ये जो नाइनटीन सिक्सटी एट में थ्री लैंग्वेज पॉलिसी प्रिस्क्राइब किया गया था फर्स्ट एजुकेशन पॉलिसी के द्वारा, उसको तमिलनाडु नहीं मानता है। ये बात है एजुकेशन के संदर्भ में। उसके बाद एटी सिक्स अमेंडमेंट दो हज़ार दो में आया, that made education an enforceable right under article twenty one A. ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना, इसको नोट कर लेंगे, क्वेश्चन आ सकता है। एजुकेशन से संबंधित कुछ कानून है, जैसे कि right to education two thousand nine that aims to provide primary education to all children aged six to fourteen years and enforces education as a fundamental right. It also mandates twenty-five percent reservation for disadvantages, disadvantaged sections of the society where disadvantaged groups.
गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स की बात करें जो अब तक लिया गया है, उसमें Sarva Shiksha Abhiyan, mid day meal scheme है, Navodaya Vidyalaya, Kendriya Vidyalaya and use of I T in education are result of the N E P National Education Policy nineteen eighty six. तो यहाँ पर देख रहे हैं first education policy nineteen sixty eight, उसके बाद फिर नाइनटीन एटी सिक्स और अब दो हज़ार बीस में आया है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, जो काफ़ी हद तक बहुत अलग है और हमको ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी एजुकेशन के हिसाब से तैयार करता है। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। निश्चित तौर पर आप पसंद आता है तो आप इसे लाइक करें और इसे प्रमोट करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में इसे शेयर करें, ताकि ये पूरा जो नॉलेज है नए एजुकेशन पॉलिसी के बारे में, इसकी सारी बातें, इससे क्या होगा क्या नहीं होगा, क्या कमियां हैं, वो सारी बातें बाकी लोगों तक भी पहुँचे। और अगर कोई बात हो तो आप मुझे बिल्कुल कमेंट करके बता सकते हैं। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग अपना ख्याल रखें, अच्छे से रहें और ख्याल रखें। God bless you, take care.